प्यारे साथियों, Bihar ITI में बहुत बच्चों का सपना होता है कि उन्हें अच्छी Trade मिले और अच्छी College मिले, लेकिन अगर आपको अच्छी मार्क्स नहीं आएगी, अगर ज़्यादा क्वेश्चंस आपने अटेम्प्ट नहीं लिए होंगे करेक्ट, तो आपको अच्छे College और Trade मिलने की चांसेस नहीं रहेंगी, क्योंकि हज़ारों और लाखों बस स्टूडेंट्स जो होते हैं वो Bihar ITI में अप्लाई करते हैं। तो इसलिए यह बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है कि आपकी रैंक जो है वो अच्छी आए। तो मैं इस वीडियो इस वीडियो में जो है वो आप सभी को बताने वाला हूँ वेल्डर, फिटर, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर और मैकेनिक के लिए जो कट ऑफ होने वाली है वो कितने मार्क्स तक आपको ये पांचों ब्रांच मिलेगी। तो वीडियो को एकदम स्किप मत करें। और इससे पहले मैं बता दूं कि अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को लाइक कर दें। और अगर आपके कोई भी डाउट आती है, कोई भी आपको समस्या होती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। Bihar ITI की काउंसलिंग से रिलेटेड वीडियोस इस चैनल पे आपको मिलेगी, तो इसलिए आप लोग काउंसलिंग के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख लें ताकि आपको काउंसलिंग में कोई प्रॉब्लम नहीं हो और छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी सभी जानकारी आप सभी को मिल पाए। तो शुरू करते हैं हम लोग अपने पहले इलेक्ट्रीशियन से कि इलेक्ट्रीशियन की कट ऑफ क्या जाने, कितने रैंक पर कितने मार्क्स पर आप सभी को ये College अलॉट हो सकती है या फिर ये ब्रांच Trade आपको अलॉट हो सकती है। तो पहला मैं अगर बता दूं जनरल के लिए तो ये 210 प्लस माइनस 10, ओके, दो सौ एक सौ नब्बे से 220 के बीच में अगर आपका मार्क्स रहता है तो आपको इलेक्ट्रीशियन मिल जाएगी, इवन टॉप colleges में। एक बात मैं आपको बता दूं कि ये जो मैंने मार्क्स लिखा है ये टॉप colleges के हिसाब से लिखा है, लोअर colleges में इससे कम रैंक पे भी या फिर इससे कम मार्क्स पे भी आपको College अलॉट हो सकती है। तो इसलिए यह आप कतई ना समझें कि अगर 200 से कम मार्क्स आपकी आई है तो फिर आपको इलेक्ट्रीशियन मिलेगा ही नहीं। ये मैंने एकदम टॉप जैसे ITI पटना के हिसाब से, ITI पटना के दीघा के हिसाब से मैंने ये जो है वो कट ऑफ डिसाइड किया है। मतलब इतना अगर आ रहा है तो आपको पूरी पूरी चांसेस हैं कि ये आपको इलेक्ट्रीशियन मिल ही जाएगी। उसके बाद मैं बात करता हूँ अगर ईडब्ल्यूएस की, तो ये एक सौ बिरानवे में आगे पीछे प्लस माइनस मार्क्स रह सकता है। उसके बाद अगर आपकी कैटेगरी बीसी है यानी कि बैकवर्ड क्लासेस हैं तो 185 से लेके आपको 195 तक भी ये Trade मिल सकता है। वहीं अगर मैं बात करूं एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस के लिए तो ये 175 से एक सौ पंचानवे मार्क्स तक भी आपको मिल सकता है। अगर मैं बात करूं एससी के लिए, एससी कैटेगरी के स्टूडेंट्स के लिए, तो ये जो है वह 155 से लेकर 175 तक मार्क्स रहने पर आपको इलेक्ट्रीशियन Trade मिल सकता है। वहीं अगर मैं बात करूं एसटी के लिए तो यह एक सौ पचपन या फिर एक सौ सत्तावन से लेकर आपको 170 के आसपास में भी अलॉट हो जाएगी। अब मैं बात करता हूँ फिटर के लिए। अब फिटर इलेक्ट्रीशियन के बाद जो दूसरा बहुत ही चर्चित और जो पसंदीदा Trade है वह है फिटर का। तो फिटर में जो कैटेगरी जनरल में आपको कितने मार्क्स तक मिल सकती है वह है एक सौ पचासी से 205 तक। वहीं अगर ईडब्ल्यूएस की बात करें तो यह एक सौ बिरानवे से एक सौ सतासी से लेकर एक सौ दो सौ मार्क्स तक आपको मिल सकती है। वहीं अगर मैं बात करूं बैकवर्ड क्लासेस की तो यह आपको एक सौ तिरासी मार्क्स से लेकर एक सौ पंचानवे मार्क्स तक भी मिल सकती है। अगर एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस की बात करूं तो यह आपको एक सौ तिहत्तर से लेकर एक सौ सतासी मार्क्स तक अलॉट हो सकती है। <clears throat> अगर मैं एसटी स्टूडेंट्स की बात करूं फिटर के लिए तो यह 155 से 170 तक मार्क्स रहने पर मिल जाएगा। अगर एससी कैटेगरी की बात करूं तो 145 से 165 तक। अगर एक बार फिर मैं याद दिला दूं कि अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि काउंसलिंग से रिलेटेड जानकारी पूरी मिलेगी आपको। अब आते हैं मैकेनिक के लिए। देखिए, मैकेनिक का जो पिछले 2-3 सालों से ट्रेंड बहुत ज़्यादा बढ़ चुका है, इस वजह से इसकी जो मार्क्स है ये लगभग इलेक्ट्रीशियन के आसपास ही जाएगी। इस वजह से जनरल की इसकी कट ऑफ 200 से लेके 230 के बीच में, ईडब्ल्यूएस के लिए एक सौ पंचानवे से लेके 205 तक, बैकवर्ड क्लासेस के लिए एक सौ सतासी से लेकर एक सौ, दो सौ तक भी ये जा सकती है। वहीं अगर बात करूँ एक्सट्रीमली बैकवर्ड क्लासेस के लिए तो एक सौ बेरासी से 200 बीच तक जा सकती है। आप लोगों को 10 मार्क्स का ऊंच नीच रखनी है, क्योंकि यहाँ निगेटिव मार्किंग नहीं थी तो इसलिए जो मार्क मार्क्स है वो बहुत ज़्यादा जाने की चांसेस हैं। अगर यहाँ निगेटिव मार्किंग रहा था तो यहाँ पे 10-20 नंबर और नीचे ही कट ऑफ जाता मार्क्स के हिसाब से अगर बात करें तो। लेकिन चूँकि निगेटिव मार्किंग नहीं रहती है आईटीआई में, इस वजह से कंपटीशन थोड़ा आसान हो जाता है। अगर एसटी की बात करें तो वही उसमें 165 से 175 के बीच में, एससी के लिए एक सौ पचास, एक सौ साठ से लेके 170 के बीच में। और अब आते हैं प्लम्बर पे। प्लम्बर का आप सभी जानते हैं कि ये एक साल का कोर्स होता है प्लम्बर का और वेल्डर का। तो प्लम्बर के लिए भी देख लेते हैं, जो जनरल की कट ऑफ है, जनरल की मैं बात कर रहा हूँ, ये जाहिर सी बात है कम जाती है क्योंकि इसकी उतनी ज़्यादा डिमांड नहीं है। लेकिन मैं बता दूं कि अगर आप विदेश में जाकर कमाना चाहते हैं तो फिर प्लम्बर आपके लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। तो जनरल के लिए ये कट ऑफ जो है वो एक सौ तिरसठ से 177 के बीच में, ईडब्ल्यूएस के लिए 155 से 175 के बीच में। अगर बैकवर्ड क्लासेस की वही मैं बात करूं तो एक सौ सत्तावन से लेकर यह एक सौ अड़सठ तक जा सकती है। वहीं अगर आपकी मार्क्स जो है वो ईबीसी कैटेगरी में 150 से 160 के बीच में है तो भी आपको प्लम्बर मिल सकता है। एससी कैटेगरी से हैं तो आपको 120 या 30 के आसपास भी अगर मार्क्स रहेगा तो मिल जाएगा। एसटी कैटेगरी से 135 या 40 के आसपास। फिर आपको बता दूं, अगर आपने अभी तक नहीं सब्सक्राइब किया प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें। अब मैं आता हूं वेल्डर पे। ये भी आप जानते हैं कि ये भी एक साल का कोर्स है, तो इसमें भी आपकी अगर मार्क्स कम आएगी तभी भी आपका admission हो जाएगा। जनरल के लिए बहुत कम 150 या फिर 140 से 160 के बीच में। ईडब्ल्यूएस के लिए 135 से 145 के बीच में। बैकवर्ड क्लासेस के लिए भी वही 135 से 145। ईबीसी के लिए थोड़ा और कम जाएगा, यह 125 से 145 तक हो सकता है। वहीं अगर मैं बात करूं कि एससी के लिए तो यह 120 के आसपास आपको अगर मार्क्स आई है तो फिर आपको वेल्डर मिल सकता है। वहीं अगर एसटी कैटेगरी की बात करूं तो फिर ये आपको और कम मार्क्स यानी कि 130 पे भी मिल सकता है। तो आपको, मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा, और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा और वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए। और अगर आप के दोस्त भी हैं जो आईटीआई में पार्टिसिपेट किए हैं तो उन्हें भी यह शेयर करके बता दें कि उन्हें कौन सी ब्रांच कितने मार्क्स पे मिलेगी। तो उम्मीद करता हूं कि आप सभी के जो कट ऑफ है उससे रिलेटेड मैं पूरी जानकारी दे पाया। ये मैंने प्रमुख ब्रांचेस को ही, प्रमुख ट्रेड्स को ही लिया है, इसमें और सारे ट्रेड्स भी हैं, लेकिन जो अधिकतर ज़्यादा बच्चे लेते हैं उसा, उसका ही जिक्र मैंने किया है। तो प्लीज़ अगर आपकी कोई भी डाउट आती है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, और वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें काउंसलिंग के लिए। So thanks for watching the video, let's meet later.